दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube channel telly more tech को और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं SURESH KUMAR। दोस्तों आज मैं बताऊंगा tally E R P nine के अंदर company कैसे create होती है। दोस्तों आपने पिछली वीडियो में देखा था टैली को कैसे डाउनलोड किया जाता है। आज मैं आपको बताऊंगा company कैसे create की जाती है। तो पहले अपने tally E R P nine को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एजुकेशन मोड पर आपको समझाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने एजुकेशन मोड के अंदर एंटर किया है और यहाँ पर आगे कई सारे ऑप्शन आ गए हैं। Selected company, login as remote users, create company, backup और रिस्टोर, क्विट। दोस्तों आज मैं आपको create company के बारे में बताऊंगा, आगे की वीडियो में इनके बारे में बताऊंगा। सिलेक्ट company कैसे की जाती है, create कैसे की जाती है, और सॉरी लॉगिन कैसे किया जाता है, बैकअप और रिस्टोर कैसे किया जाता है। तो दोस्तों मैं करता हूँ create company पर एंटर। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला है डायरेक्टरी, हमारा डाटा है वो कहाँ पर स्टोर हो रहा है। तो जैसे मेरा डाटा सी के अंदर users public Tally E R P nine data के नाम से सेव हुआ हुआ है। तो दोस्तों ये नेम की जगह मैं अपना company का नाम भरूंगा। जैसे मेरी company है टेलीमोर टिप्स। दोस्तों आगे पूछा मेल मेलिंग नेम, मेलिंग किस नाम से होनी चाहिए, मेलिंग यही नाम रहेगा इसमें। दोस्तों आगे पूछ रहा है एड्रेस, company का एड्रेस क्या रहेगा। जैसे मैं यहाँ पर हनुमानगढ़ का रहने वाला हूँ।
एड्रेस भर देता हूँ। आगे कंट्री पूछ रहा है, कंट्री मैं इंडिया सेलेक्ट करूँगा। स्टेट स्टेट जैसे मैं राजस्थान का हूँ, आप अपने हिसाब से जहाँ के रहने वाले हैं वहाँ का स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर राजस्थान सेलेक्ट कर करता हूँ और यहाँ पर पिन कोड डाल देता हूँ। मैंने मेरे एरिया का पिन कोड डाल दिया है। इसके बाद में दोस्तों कॉन्टैक्ट नेम भरना है, कॉन्टैक्ट डिटेल। कॉन्टैक्ट डिटेल के अंदर दोस्तों फ़ोन नंबर, जैसे मेरा फ़ोन नंबर है दोस्तों। इसके बाद में मोबाइल नंबर, जैसे मेरा मोबाइल नंबर है मैंने डाल दिया है। फैक्स एड्रेस, ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हैं। Website W W W Tellymore dot com मैंने एड्रेस डाल दिया है दोस्तों। इसके बाद में ये फाइनेंशियल ईयर बिगनिंग फ्रॉम, यानी कि हम जो बुक्स बना रहे हैं वो कहाँ से स्टार्ट होगी। ये हमारी बुक्स जैसे मैंने एक चार उन्नीस से स्टार्ट किया है, तो एक चार उन्नीस से मैंने यहाँ पर डेट डाल दी है। बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम ये भी एक चार उन्नीस से ही होगा दोस्तों। इसके बाद में ये सिक्योरिटी ऑप्शन है, इसमें सिक्योरिटी ऑप्शन के अंदर tally vault password if any हमने डालना है। तो दोस्तों अगर यहाँ पर दो जगह password पूछ रहा है, एक नीचे भी password पूछेगा। यहाँ पर अगर अपने एंटर करते हैं password तो सिर्फ एक बार ही password पूछेगा। जब अपने टैली स्टार्ट करेंगे तो एक बार स्टार्टिंग में जो password पूछेगा। उसके बाद में यहाँ पर आ रहा है यूज सिक्योरिटी कंट्रोल, तो यहाँ पर हम यस करेंगे। हमने टैली के अंदर password लगाना है। तो ये दोस्तों ये टी एस एस के अंदर ये password सेट होगा। यहाँ पर नेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ पर हम कोई भी नाम दे देंगे जो हमने हमारे को याद रहे। जैसे मैंने यहाँ पर एस के लिख दिया है। और यहाँ पर दोस्तों password देंगे, password मैंने जैसे यहाँ पर दे दिया है दोस्तों। यहाँ पर एक करेक्टर भी देना है जिससे कि ये अपना password स्ट्रॉन्ग हो जाए। देखो यहाँ पर लिखा गया ना password स्ट्रेंथ गुड, और यहाँ पर वही password दोबारा रिपीट करना है।
ठीक है दोस्तों, फिर यहाँ पर मैं एंटर कर दूंगा। दोस्तों यहाँ पर यह इंटीमेशन आ रहा है, forgetting your password will render you data inaccessible. ये कह रहा है अगर आप password भूल जाते हो तो ये डाटा में इफेक्ट पड़ सकता है। तो हमारे को password अच्छी तरह लिखना है, स्टोर कर लेना है, जिससे कि हम कभी password भूले ना। अच्छा, इसके बाद में दोस्तों ये पूछ रहा है यूज टैली ऑडिट फीचर्स। हमने टैली के अंदर ऑडिट वाले फीचर भी डाले हैं, तो यहाँ पर हम यस कर देते हैं। दोस्तों आगे आ रहा है allow opening in education mode, disallow opening in education mode. तो ये दोस्तों ये स्पष्ट कह रहा है अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है और उसमें काम कर रहे हो तो ये नो ही पड़ा रहने दें। अगर अपने पास लाइसेंस है तो यहाँ पर यस कर देंगे तो वह एजुकेशन मोड पर ओपन नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, हम मैं जैसे यहाँ पर नो ही पड़ा रहता हूँ, मेरा एजुकेशन मोड है। और मैं दोस्तों यहाँ पर एंटर करके नीचे कई जानकारियाँ हैं, ये फिक्स रहेंगी दोस्तों। तो यहाँ पर ये एंटर करके मैं इसको एक्सेप्ट कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो हमने password दिया है, यूज़र नेम, यूज़र नेम मैंने मैं एस के दिया था और मैं यहाँ पर password डाल देता हूँ अपना जो दिया है। दोस्तों ये हमारी company बन गई है, टेलीमोर टिप्स के नाम से company आ चुकी है। अब ये इसमें हम काम करने के लिए रेडी हो चुके हैं। दोस्तों आगे मैं इसमें अकाउंट इन्फॉर्मेशन की जानकारी दूंगा, अपने अकाउंट कैसे create होते हैं वो मेरी अगली वीडियो में आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों ये company create की जानकारी आपको आ सक उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा है इसका कमेंट भी कीजिएगा। धन्यवाद।